प्रियंका गांधी वाड्रा ने एक ट्वीट किया है और इस ट्वीट के शब्दों को अगर आप देखेंगे तो उन्होंने लिखा है, नरेंद्र मोदी जी, आपके चमचों ने एक शहीद प्रधानमंत्री के बेटे को देशद्रोही मीर जाफर कहा। आपके एक मुख्यमंत्री ने सवाल उठाया कि राहुल गांधी के पिता कौन है। कश्मीरी पंडितों के रिवाज निभाते हुए एक बेटा पिता की मृत्यु के बाद पगड़ी पहनता है, अपने परिवार की परंपरा कायम रखता है। ये ट्वीट किया है प्रियंका गांधी ने। आगे उन्होंने लिखा है, भरी संसद में आपने पूरे परिवार और कश्मीरी पंडित समाज का अपमान करते हुए पूछा कि वह नेहरू नाम क्यों नहीं रखते, लेकिन आपको किसी जज ने दो साल की सजा नहीं दी, आपको संसद से डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया। राहुल जी ने एक सच्चे देशभक्त की तरह अडानी की लूट पर सवाल उठाया, नीरव मोदी और मेहुल चौकसी पर सवाल उठाया। क्या आपका मित्र गौतम अडानी देश की संसद और भारत की महान जनता से बड़ा हो गया है कि उसकी लूट पर सवाल उठा तो आप बौखला गए? आप मेरे परिवार और को परिवारवादी कहते हैं, जान लीजिए इस परिवार ने भारत के लोकतंत्र को अपने खून से सींचा है। तो ये ट्वीट प्रियंका गांधी ने किया है। विवेक,
बिल्कुल आगे लिखते हैं, जिसे आप खत्म करने में लगे हैं, इस परिवार ने भारत की जनता की आवाज बुलंद की है और पुश्तों से सच्चाई की लड़ाई लड़ी है। हमारी रगों में जो खून दौड़ता है उसकी एक खासियत है, आप जैसे कायर सत्ता लोभी, इन शब्दों पर जरा गौर कीजिएगा। प्रधानमंत्री के लिए प्रियंका लिख रही हैं, आप जैसे कायर सत्ता लोभी तानाशाह के सामने हमारा परिवार ना कभी झुका है ना कभी झुकेगा, आप कुछ भी कर लीजिए। तो प्रियंका गांधी इस पूरे एपिसोड को अगर आप देखें तो इसे एक विक्टिम कार्ड की तरह सामने रखना चाह रही हैं। वो सब कुछ बता रही हैं, लेकिन ये नहीं बता रही कि मोदी समाज का अपमान क्यों किया गया। और केजरीवाल इस वक्त कुछ बोल रहे हैं, सीधे आपको ले चलते हैं।
नेतृत्व के अंदर आज पूरे देश को तबाह करने की कोशिश की जा रही है। जो लोग देश को तबाह करना चाहते हैं बीजेपी में रहो, और जो लोग देश को बचाना चाहते हैं आज बीजेपी छोड़ दो। अध्यक्ष महोदय, मैं इस प्रस्ताव का समर्थन करता हूं।
फैसले के खिलाफ प्रस्ताव लाया गया है दिल्ली विधानसभा में। अरविंद केजरीवाल ने कहा, मैं इस प्रस्ताव का समर्थन करता हूं। राहुल गांधी के खिलाफ जो फैसला संसद की सदस्यता रद्द करने वाला आया, उस पर यह प्रस्ताव विधानसभा में लाया गया, जिस पर केजरीवाल कह रहे थे कि मैं इसका समर्थन करता हूं। लेकिन अब प्रियंका गांधी वाड्रा ने बड़ा ट्वीट किया है। वो लिखती हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी, आपके चमचों ने एक शहीद प्रधानमंत्री के बेटे को देशद्रोही मीर जाफर कहा। आपके एक मुख्यमंत्री ने सवाल उठाया कि राहुल गांधी के पिता कौन है। कश्मीरी पंडितों के रिवाज निभाते हुए एक बेटा पिता की मृत्यु के बाद पगड़ी पहनता है, अपने परिवार की परंपरा को कायम रखता है। ये एक तरह से अपने पूरे जो कांग्रेस का जो पूरा सत्तर साल का शासन रहा उसको दोहराने की कोशिश में प्रियंका गांधी वाड्रा आगे लिखती हैं कि नीरव मोदी और मेहुल चौकसी पर सवाल उठाया गया, क्या आपका मित्र गौतम अडानी देश की संसद और भारत की महान जनता से बड़ा हो गया? उसकी लूट पर सवाल उठा तो आप बौखला गए। आप मेरे परिवार को परिवारवादी कहते हैं, जान लीजिए इस परिवार ने भारत के लोकतंत्र को अपने खून से सींचा। सवाल यह है कि प्रियंका गांधी वाड्रा इस पूरे मामले को, जो मानहानि का केस बनता है, इसको एक पारिवारिक मोड़ देने में, एक विक्टिम कार्ड का मोड़ देने में क्यों लगी हुई है?
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।